उसको भारत का शुक्रिया अदा कर रहा है उस अटैक के बाद जो मदद की है भारत ने वो काबले तारीफ है जाइंट इंडिया पूरी दुनिया में वाइरल हो रहा है इसकी वज़ा यह है कि अब दुनिया के इलेक्शन्स में भी इंडिया की बात की जा रही है बट हम लोग जैसे है ना अगर हम मदद हमें ज्यादा मदद की ज़रूरत है पता है कि इंडिया की जो इंपोर्ट है रही है से वो चार सौ परसंट बगी है जैसे तेवी से उनके इंटरनेशन लेवल पे बेहतर होते नदर आ रहे हैं दुनिया की पांचवी बड़ी इकानमी बन चुकी है और आने वाले दो तीन चार साल में शायद दुनिया की तीसरी बड़ी इकानमी बनने वाले वैसे तो टो बी वेरी ओनेशन घुद एक डिवलपिंग कानट्री है डिवलपिंग भी नहीं है तो पाकस्तान जल्द जल्द डिफॉल्ट की होगा रिसेंटल ही रश्या के कैपिटल मॉस्कों में बहुत बुरा टेररिस्ट अटैक हुआ बहुत बुरा वहां पर हमला हुआ, जिसके बाद भारत ने रश्या की मदद की, अब मौसकों से खबर सामने आरही है कि मौसकों भारत का शुकरिया अदा कर रहा है, उस अटैक के बाद जो मदद की है भारत ने वो काबले तारीफ है, रेशियन इन्वार टू इडिया ने बह आपको लगता हम कर सकते हैं वैसे तो तो भी वेरी ओनर्स मैं हम लोग खुद एक डिवेलपिंग कंट्री है नहीं है सॉरी टूसे डिवेलपिंग भी नहीं है बट उस टाइम पर हम लोग डिवेलपिंग थे लेकिन अब तो मुझे यही लग रहा है कि पाकिस्तान जल्द जल डिफॉल्ट होगा उसे कहना नहीं चाहिए बट हम लोग जैसे हैं ना अगर हम मदद हमें ज्यादा मदद की जरूरत है पिर आप कह रहे हैं कि वह कंट्री का नाम लेंगे ना जिन्होंने मदद की हमारा कैसे ले लें कि इंडिया तो वैसे डिवेलप कंट्री है बहुत आना चाहिए लेकिन मुझे ऐसा लग रहे है कि पाकिस्तान जाहिए हम कहां से करेंगे मदद हमें तो चाहिए मदद हमें तो चाहिए क्योंकि इतर की हवाम जैसे आज इस्टर था आज हमारी एद थी लाइक ट्रुस्टन और हम लोग घर थे ना लाइट आरी थी ना पानी यह तो हाल है और जो के बहुत गलत था हमें पता है हम लोगों ने कैसे उस चीज को सफर की है और बिल्कुल दो घंटे के बाद लाइट आई थी तो बी वेरी ओनेस्ट और क्या ही पाकिस्तान के हला आत है पाकिस्तान इस हेल फो एजुकेटेड पीपल सॉरी तू से जाएट आएट चेंज न दिस कंट्री एर्श रियल्टी या एन जैसे आपने देख लिया था के कल इनोंने चर्च को आग लगा दी इस्ट गिफ्त था जी अराउंट त्री ओ क्लॉक और एंजी पंडरावल पंडी में इनोंने चर्च को आग लगा दी और यह हम लोगों को सूज इस्ट की हैं यॉद्ट केह सकते एक कोई आ नाम लेगा शुक्रिया करने के लिए यह बहुत कैसे किनई मुझे तब उस टाइम पर लगा था कि जैए पाकिस्तान ने मदद की ऑगी उसका नाम नी आ रहा बट आप ने मुझे पाकिस्तान ने मदद नहीं की अब मैं यही बता रही हूं कि पाकिस्तान में फॉल्स के मैं उन्हें प्रॉमिनेंट करके बता रही है Minorities are safe in Pakistan? नए, minorities are not safe in Pakistan because किसी भी चर्च में आग लग जाती है अभी पिछले दिनों भी एक चर्च अनों जलाया था और भी चलाया थे Christians की और ये लोग, मतलब हम यही कहेंगे कि प्लीज, ये उतना हग जतना Muslims का इदर वैसे ही Christian है, बोट are equal अगर कुरान की इज़त है, वैसे Bible की इज़त है ठीक है, और ये आला किताब है दोनों और प्लीज, जैसे आप हर चीज की इज़त करते हैं, वैसे आप Bible की इज़त करें, लोगों की इज़त करें, और हकूक एक मिलने चाहिए तो टेस्की रिमिनेशन यहां पर हो रही है, आपको लगता है कि भारत में हो रही है नहीं भारत में, मुझे नहीं लगता हो रही होगी, भारत is way better than Pakistan secular country है न? या, काफी developed है country और वो काफी अच्छी है, उदर even talent को भी promote किया जाता है, जो के पाकिस्तान में नहीं किया जाता है, जैसा कि यह time आ चुका हुआ है, वो इंसानियत कितनी promote कर रहे है, पूरे world के कितनी help कर रहे है, या क्या उनका करता है पूरे world में? देखा जाए तो वो मदद करी रहे हैं, क्योंकि वो एक proper developed country है, और अगर उनसे कोई मदद मांगे, उनका प्राइम मिनस्टर काफी जादा मदद करता है, उसके सोधिया अरे में meet-ups करते हैं, वो जो प्राइम मिनस्टर हैं, और पाकिस्तान को कौन बुलाएगा, हमारे तो प्राइम मिनस्टर कंसेडर ही नहीं होते, हमें पता ही नहीं है, हमें भी नहीं पता अभी के क्रांट प्राइम मिनस्टर एक्चल है कौन, मुल्क कोन चला रहे हैं, आखर सवाल पूछूंगी, क्या वो तारीफ और इज़द डिजर्फ करते हैं, कौन, इंडिया, या, कोल्ड वार में और बारा जो है वो मॉस्को पे रशिया पे अपने वैपन्स और एकनॉमिक सिपोर्ट पर बड़ा डिपेंडेंट रहा पाकिस्तान जो था उसने पहले से लिए अमरीका रटोर पे हमने तो रशिया से इंविटेशन मगवाया और चले हम अमेरिका गए इंडि सिचोइशन है अब यह जो है जिसे वो कहते हैं कि एक फुल त्रॉटिड जो कंडमिनेशन है वो इंडिया नहीं करते हम लोग यह बड़ा सेलिब्रेट करते हैं हमारे रशिया के साथ तालुकात अच्छे हैं पता नहीं होंगे अच्छे तालुकात पर मुझे तो वो वकत कि तालुकात यह बरदा दें करना नहीं हैं कि हममें बार बार पहुंचे जाएं जर्दारी सहाब भी जाएं नौा शरीव साथ ङाएं इम्रान खान साभ भी जाृं सारे हमी जाएं वहां से कोई ना आए उस तबसंटार का तालुक होई यह देखें जाय जो तालुकात की ग क्योंकि केजी भी वो पुटन साब केजी भी कुछ देखते रहे हैं वो सारी हमने मगरब अमरीका के साथ मिलके रशिया को क्या जखम नहीं लगाया अफगानस्तान में तो वो उनके दमाग से चीज़ें नहीं निकल रही है और आज भी उनको पता है कि पाकसान जो रशिया के करीब हो रहा ही है यह तिखाने के लिए अ हरे होंगे ताक अमरीका उसीदा हो ज diu teaches रहनी हो यह जो इंडिया की खुरूंत है और आंडिया का जो हो को अपनी पुजीशन इंडिया ने मेंटेन की है कि इंडिया रुषिया के साथ खड़ा है या इंडिया किसके साथ के इंडिया अपनी नूट्रल पॉजीशन ली रही है अब यहां पर देखें कि तक्रीबन S-400 जो मैंने पहले पता है सर्फेस टू एर मिजायल सिस्टम जो इंडिया को मिला उन्हें अच्छे बहले फाइप पॉइंट्री फो बिलियन डॉलर की इंडिया जो है उसने कुछ छे लाख रशियन डैजिक डिजाइंड एके टू जिरू त्री सॉल्ट रैफल जो है जो के इंडिया की इनास मॉडल की जो राइफल है उसको रिप्लेस करेगी जो इंडिया तीन डैकेट से इस्तमाल कर रहा है तक्रीबन जो रशिया की एक्सपोर्ट है इंडिया को वो का जा रहा है उन साथ बिलियन डॉलर ती इस तरह जिसमें मिनरोल लॉयल्स थे फर्टिलाइजर से रफ डाइमर्स हैं और जो इंडिया की जो एक्सपोर्ट है रशिया को वो तक्रीबन त्री बिलियन गुड्स आती है जाहतार फॉर्मसोटिकल प्राइज कॉफी वेगरा यह जो चीज़ें जाती है